नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे साइंस क्लास एंड जीके पे। देखो स्टूडेंट, 12th class biology का जो हमारे यहाँ पे 6 नंबर जो चैप्टर चल रहा था, इस चैप्टर का आज हम यहाँ पे फोर्थ नंबर पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। थर्ड पार्ट यहाँ पे कंप्लीट कर लिए थे, ठीक है। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ा था कि रसारोहण क्या होता है, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे यहाँ पे रसारोहण की क्रियाविधि। किसकी क्रियाविधि पढ़ेंगे बेटा यहाँ पे? रसारोहण की क्रियाविधि, रसारोहण की क्रियाविधि। तो सबसे पहले समझना कि जो रसारोहण की क्रियाविधि है, ये रसारोहण की क्रियाविधि एक्चुअली है क्या यहाँ पे ना, कि रसारोहण होता है, ये रसारोहण होता क्या है। तो रसारोहण हमने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा था कि जो रसारोहण होता है कि जो पादपों में जो जल होता है बेटा, जो पादपों में जो जल होता है, ठीक है, ये जल क्या कार्य करता है आपके गुरुत्व बल के विपरीत। किसके विपरीत? गुरुत्व बल के विपरीत। कौन से बल के विपरीत? गुरुत्व बल के विपरीत। गुरुत्व बल के विपरीत ये क्या करता है आपके पादपों में ऊपर चढ़ता है ना, पादपों में ऊपर चढ़ता है, पादपों में ऊपर चढ़ता है। किसके द्वारा? जाइलम के द्वारा। जाइलम की जो कोशिकाएं होती हैं उनके द्वारा पादपों में ऊपर चढ़ता है। तो इसकी क्रियाविधि को समझेंगे यहाँ पे कि किस प्रकार से जो पादप है वो पादप इस जल को यहाँ पे अवशोषित करके अपने विभिन्न भागों में पहुँचाने का कार्य करते हैं। तो इस क्रिया को समझाने के लिए यहाँ पे तीन सिद्धांत दिए गए बेटा। यहाँ पे कितने सिद्धांत दिए गए आपके? तीन सिद्धांत, ठीक है। देखो इन तीनों सिद्धांतों की हम यहाँ पे बात करेंगे कि कौन-कौन से तीन सिद्धांत हैं, जिसमें से सबसे पहले आपके है यहाँ पे जैव बल सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत है यहाँ पे? जैव बल सिद्धांत है, ठीक है। फर्स्ट नंबर कौन सा हो जाएगा? जैव बल सिद्धांत। और अगर नेक्स्ट बात करें कि सेकंड नंबर सिद्धांत कौन सा होता है, वो हो जाएगा आपका मूल दाब सिद्धांत। कौन सा हो जाएगा आपका? मूल दाब का सिद्धांत। सेकंड नंबर ये होगा हमारे यहाँ पे मूल दाब का सिद्धांत। और थर्ड नंबर बात करें कि थर्ड नंबर कौन सा हो जाएगा, तो थर्ड नंबर हो जाएगा आपका भौतिक बल सिद्धांत। कौन सा हो जाएगा? भौतिक बल सिद्धांत। तो ये तीन सिद्धांतों के बारे में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं आपके जैव बल सिद्धांत, मूल दाब सिद्धांत और भौतिक बल सिद्धांत। तो सबसे पहले देखो हम यहाँ पे पढ़ते हैं आपके कि जो जैव बल सिद्धांत है, ये जैव बल सिद्धांत है क्या। देखो जैव का मतलब हो जाएगा आपके सजीव। क्या नाम हो गया यहाँ पे? जैव का मतलब सजीव। तो इसमें ध्यान रखना जैव बल सिद्धांत में आपके जैव मतलब सजीव, तो इसमें सजीव कोशिका जो सजीव सेल्स होती है वो सजीव सेल्स क्या करती है आपके अवशोषण का कार्य करती है। तो जीवित कोशिकाओं में आपके या फिर सजीव कोशिकाओं में क्या होता है आपके परासरण दाब में, कौन सा दाब? परासरण दाब में, परासरण दाब में आवर्ती परिवर्तन होता है। कौन सा? आवर्ती परिवर्तन होते हैं, और इन परिवर्तन के कारण ही क्या होता है? आपके रसारोहण होता है। इन परिवर्तनों के कारण क्या होता है? आपके रसारोहण होता है, ठीक है। अब देखो इस जैव बल सिद्धांत के अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग मत बताए थे। अब बात करते हैं इसमें एक वैज्ञानिक था, उसका नाम था गोडलेवेस्की। क्या था उस वैज्ञानिक का नाम आपके? गोडलेवेस्की। किस गोडलेवेस्की ने क्या बताया था? तो देखो बच्चों, गोडलेवेस्की ने एक रिले पंप सिद्धांत दिया था। अगर सिद्धांत की बात करें, इसके कौन से सिद्धांत दिया था, बस सिद्धांत का नाम ध्यान में रखना आपको, रिले पंप सिद्धांत दिया था। कौन सा सिद्धांत दिया था? रिले पंप सिद्धांत दिया था, ठीक है। अब रिले पंप सिद्धांत में इसने क्या बताया था कि जो पादपों में जो आपके रसारोहण होता है वो आपके जाइलम के द्वारा किया जाता है, पर जाइलम में किसके द्वारा किया जाता है? तो ध्यान में रखना यहाँ पे जाइलम एक तो पेरेनकाइमा, कौन सा? एक तो जाइलम पेरेनकाइमा, और इसके अलावा जो सेकेंड नंबर था वो था आपके जाइलम मज्जाकीर्ण। इन दो के द्वारा आपके रसारोहण की प्रक्रिया की जाती है। इस किसने बताया था? आपके गोल्ड लेवेस्की नामक वैज्ञानिक ने बताया था, ठीक है। किसने बताया था? गोल्ड लेवेस्की नामक वैज्ञानिक ने बताया था। इसके बाद में एक वैज्ञानिक आया दूसरा, जैव बल सिद्धांत में पढ़ रहे हैं, ठीक है। इन्होंने अलग अलग आपके मत देते। फिर हम सेकंड नंबर जो यहाँ पे नेक्स्ट वैज्ञानिक आया उसका नाम था सर जे बी बॉस। कौन सा था? सर जे बी बॉस ने देखो अपनी क्या उदाहरण बताई, इन्होंने अपनी क्या बात बताई थी यहाँ पे। तो ध्यान में रखना, जे सर जे बी बॉस ने एक सिद्धांत दिया था और वो सिद्धांत था आपके स्पंदन सिद्धांत। कौन सी थ्योरी दी थी यहाँ पे? स्पंदन थ्योरी या स्पंदन सिद्धांत दिया था। अब देखो स्पंदन सिद्धांत होता है क्या, तो ध्यान रखना इसके अनुसार जो पादप है, पादप में जो तना पाया जाता है, इस तने की जो वलकुट वाली कोशिका होती है बेटा, यहाँ पे मान लो ये तना है, इस तने के जो बाहर वाली ये वलकुट वाली जो कोशिका होती है, कोर्टेक्स भाग की जो कोशिका होती है, ये भाग की, ठीक है, कोर्टेक्स वाली जो कोशिका होती है, इसकी भीतरी परत की जो कोशिकाएं होती है, ये मान लो ये आपकी भीतरी परत की कोशिकाएं हैं, ये भीतरी परत की कोशिकाएं हो गई, ठीक है। ये जो भीतरी परत की कोशिकाएं होती है ये आपके अंतस्थ त्वचा मतलब जो आंतरिक स्तर होता है इसके क्या होती है, आपके संपर्क में होती है। और जैसे इनमें लयबद्ध क्या होता है, वलकुट वाली कोशिका के अंतस्थ त्वचा में क्या होता है, आपके लयबद्ध स्पंदन होता है। क्या होता है? लयबद्ध स्पंदन। यही सिद्धांत दिया था स्पंदन, है ना। तो इसमें क्या होता है, लयबद्ध स्पंदन होता है, और लयबद्ध स्पंदन के कारण कौन सी क्रिया होती है, आपके रसारोहण की क्रिया होती है बेटा। कौन सी क्रिया होती है? आपके रसारोहण की क्रिया। और ऐसा किसने बताया था? आपके सर जे बी बॉस ने बताया था। इसके बाद में हम नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, नेक्स्ट आपके स्ट्रासबर्गर। कौन सा आपके? स्ट्रासबर्गर।
कि स्ट्रासबर्गर ने क्या बताया था यहाँ पे। तो स्ट्रासबर्गर ने ये आपके जैव बल सिद्धांत में भी इसकी अवधारणा थी। इसकी अवधारणा ये थी कि इसने बताया था कि जो आपके रसारोहण की क्रिया होती है, इस रसारोहण की क्रिया का संबंध डायरेक्ट आपके जीवित कोशिकाओं से नहीं है। क्या है? आपके जीवित कोशिकाओं से नहीं है। तो इसने बताया था कि जो रसारोहण की प्रक्रिया वे आपके वातावरण के अनुकूलता के कारण होती है। किसके कारण? वातावरण, वातावरण के अनुकूलता के कारण, वातावरण की अनुकूलता के कारण आपके रसारोहण की प्रक्रिया होती है। आई बात समझ? तो जैव बल सिद्धांत है, ये जैव बल सिद्धांत दिया गया। पहला सिद्धांत, तीन सिद्धांत थे जिसमें से जैव बल सिद्धांत मतलब जीवित कोशिकाओं की मुख्य भूमिका होती है। लेकिन गोल्ड लेवेस्की ने बताया था रिले पंप सिद्धांत के द्वारा कि जो जाइलम होता है, इस जाइलम में दो प्रकार की कोशिका पाई जाती है, एक तो पेरेन्काइमा, एक मज्जाकिरण। तो इन दोनों की क्या होती है, मुख्य भूमिका होती है। नेक्स्ट आया सर जेबी बोस, ये भी अपनी बातें लेकर के आया भाई, है ना। और इसने एक स्पंदन सिद्धांत दिया था और इसने कहा कि पादप होता है, पादप का जो तना पाया जाता है, तने में जो वलकुट वाला भाग होता है, ये वलकुट भाग अंतस्त्वचा के संपर्क में रहता है, ठीक है। और ये अंतस्त्वचा क्या करती है, आपके लयबद्ध स्पंदन करती है और स्पंदन के कारण क्या होता है, आपके रसारोहण की प्रक्रिया होती है। इसके बाद में स्ट्रासबर्गर आए और स्ट्रासबर्गर ने जीवित कोशिकाओं को बता दिया कि ये तो कार्य करती नहीं है जीवित कोशिकाएं, ये तो अपने आप ही वातावरण की अनुकूलता के कारण होती है। तो ये था आपका जैव बल सिद्धांत, ठीक है स्टूडेंट। अब इधर हम बात करते हैं आपके नेक्स्ट जो सेकेंड नंबर जो सिद्धांत है, इस सेकेंड नंबर सिद्धांत की बात कर लेते हैं कि सेकेंड नंबर सिद्धांत आपका मूल दाब सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत आपका? मूल दाब का सिद्धांत। देखो बच्चों यहाँ पे मूल दाब का सिद्धांत क्या था, बस नाम पे ध्यान दो कि जड़ों में एक दाब उत्पन्न होता है, वही दाब क्या कहलाता है, आपके मूल दाब सिद्धांत कहलाता है, ठीक है। इसी मूल दाब सिद्धांत के कारण क्या होता है कि आपके पादपों में रसारोहण की प्रक्रिया होती है। बस इतना ही ध्यान रखना इसमें कि जड़ों में एक मूल दाब उत्पन्न होता है, उसी के कारण क्या होता है, आपके रसारोहण की प्रक्रिया होती है। और थर्ड नंबर जो हमारा यहाँ पे सिद्धांत था भौतिक बल सिद्धांत। कौन सा? भौतिक बल। तो भौतिक बल मतलब भौतिक बलों के कारण क्या होता है, आपके रसारोहण की प्रक्रिया होती है। तो इसमें ध्यान रखना भौतिक बलों के कारण होती है, इसमें जीवित कोशिकाएं भाग नहीं लेती। कौन सी कोशिकाएं? जो जीवित सेल्स होती है, ये जीवित सेल आपके भाग नहीं लेती इसमें। तो जीवित कोशिका इसमें भाग नहीं लेगी तो कौन सा भाग लेगा इसमें? भौतिक बलों के कारण। कौन से बल के कारण? भौतिक बल के कारण आपके रसारोहण होता है। आई बात समझ बच्चों यहाँ पे। तो अब देखो वैज्ञानिकों ने यहाँ पे समय समय पर अनेक बलों को रसारोहण का कारण बताया था। जैसे कि एक वैज्ञानिक ने बता दिया कि आपके वायुमंडलीय दाब के कारण होता है, किसके कारण होता है? वायुमंडलीय दाब के कारण आपके रसारोहण होता है। किसने बता दिया कि अंतःशोषण के कारण आपके रसारोहण होता है। तो इस प्रकार अलग अलग वैज्ञानिकों ने अपनी अलग अलग अवधारणा बता दी। और नेक्स्ट एक वैज्ञानिक आया, उसने बता दिया जो वो केशिकात्व जो जल होता है, मतलब केश नलियों में जो जल होता है वो आपके अवशोषित किया जाता है। ठीक है, इस प्रकार अलग अलग वैज्ञानिकों ने अलग अलग आपके बल बता दिए कि इन बलों के कारण, या फिर आप ससंजन बल भी लिख सकते हो, इन सब बलों के कारण क्या होता है, आपके रसारोहण की प्रक्रिया संपन्न होती है। ठीक है, फिर देखो इसके बाद में एक वैज्ञानिक आए डिक्सन वे जोली, दो वैज्ञानिक थे डिक्सन वे जोली, और डिक्सन वे जोली ने अपना एक सिद्धांत दिया था और वो था आपका ससंजन तनाव सिद्धांत। कौन सा था आपके? ससंजन तनाव सिद्धांत। इस सिद्धांत को आप समझना क्योंकि ये सिद्धांत आपके सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है यहाँ पे। तो ससंजन तनाव सिद्धांत में इन्होंने पहली बात क्या बताई थी, तो इन्होंने बताया था कि जो पादप होता है, ये मान लो हमारे पास पादप है यहाँ पे, ठीक है, ये जो पादप है, पादप की पत्तियाँ बना लेते हैं एकदम अच्छे से यहाँ पे, जैसे कि आपको बनाने में यहाँ पे एकदम समझने में भी क्या हो आसानी हो। ठीक है, ये हमारे पास क्या यहाँ पे एक पादप है। अब देखो इसने क्या बताया था कि पौधों में जो मूल मतलब जो जड़ वाला भाग होता है, ठीक है, तो जड़ से लेकर पत्तियों तक आपके एक निरंतर अटूट स्तंभ होता है, मतलब जो जल होगा वो लगातार चलता रहेगा यहाँ पे। ठीक है, कि जो जल होगा पहले यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, मतलब कंटिन्यू ये जल आपके पत्तियों में और अनेक सारी जो शाखाएं होती हैं उनमें जाता रहेगा। तो इस प्रकार ये एक प्रकार का है कि यहाँ पे अटूट स्तंभ, क्या बेटा यहाँ पे अटूट स्तंभ, ठीक है, इस अटूट स्तंभ को क्या कहते हैं आपके जल स्थितिक प्रणाली, क्या कहते हैं जल स्थितिक प्रणाली, की जल की एकदम स्थिर प्रणाली यहाँ पे क्या है, जल की एकदम स्थिर प्रणाली। तो पहला पॉइंट क्या हो जाएगा यहाँ पे कि पौधों में पौधों में पौधों में मूल से लेकर मतलब जड़ से लेकर, ठीक है, जड़ से लेकर पत्तियों तक, जड़ से लेकर पत्तियों तक क्या होता है आपके यहाँ पे कि एक अटूट स्तंभ रहता है। क्या रहता है बेटा यहाँ पे? अटूट स्तंभ रहता है, ठीक है, अटूट स्तंभ रहता है। और इस अटूट स्तंभ के कारण क्या होता है यहाँ पे कि जो जल अवशोषण होता है वो जल अवशोषण की प्रक्रिया होती रहती है। फिर इसने जो सेकेंड नंबर पॉइंट बताया था कि वाष्प उत्सर्जन होगा पत्तियों के द्वारा, आपको पता है वाष्प उत्सर्जन तो होगा बूंदों के रूप में, ठीक है, ये पत्ती है, पत्तियों से क्या होगा आपके वाष्प उत्सर्जन होगा। तो वाष्प उत्सर्जन के द्वारा यहाँ पे एक जड़ों में, जैसे यहाँ पे यहाँ से पानी बाहर निकलेगा तो यहाँ पे जल की हानि होगी, तो जड़ों में क्या होगा, एक आपके खिंचाव उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा? खिंचाव। तो सेकेंड नंबर पॉइंट बस आप खिंचाव से पूरी लाइन याद रखना यहाँ पे, ठीक है, कि वाष्प उत्सर्जन हुआ, वाष्प उत्सर्जन होने से जड़ों में एक खिंचाव उत्पन्न होता है और खिंचाव उत्पन्न होने से आपके रसारोहण की प्रक्रिया होती है।
फिर देखो थर्ड नंबर बात करते हैं, यहाँ पे ससंजन बल भी कार्य करता है। ससंजन बल मतलब लगातार पानी चलता रहता है, तो उनके मध्य क्या होगा, ये मान लो आपके जल का एक अणु है यहाँ पे, जैसे कि ये आपके एच टू ओ होता है, ये जल का अणु, ठीक है। दूसरा ये यहाँ पे आ जाएगा हाइड्रोजन, या यहाँ पे हाइड्रोजन, तो इनके मध्य क्या होगा, एक बॉन्ड पाया जाएगा ना, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड लिख सकते हो आप, कौन सा बॉन्ड आपके हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इनके मध्य जो ये बल होता है, ठीक है, ससंजन बल, तो इस बल के कारण जल जो जल होगा वो क्या होगा, एक दूसरे से लगातार जुड़ता रहेगा इस प्रकार, ठीक है। तो जल अपने आप को क्या करेगा, आगे से आगे, आगे से आगे इस प्रकार खींचता रहेगा। तो ये ससंजन बल भी क्या करता है, यहाँ पे कार्य करता है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे इस प्रकार ये सिद्धांत क्या था कि इसने बताया था कि दिन के समय, दिन के समय क्या होता है आपके वाष्प उत्सर्जन अधिक होता है, आपको पता है वाष्प उत्सर्जन क्या होता है अधिक, तो रसारोहण भी क्या होगा आपके ज़्यादा होगा, और खिंचाव भी उत्पन्न क्या होगा आपके ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा पानी की आवश्यकता होगी। तो इस प्रकार ये जो आपके चार पांच जो पॉइंट बताए गए थे ये डिक्सन व जोली के द्वारा बताए गए थे, और ये डिक्सन व जोली ने जो पॉइंट बताए थे ये अभी सर्वमान्य सिद्धांत है। कौन सा सिद्धांत? सर्वमान्य सिद्धांत। तो एग्जाम में ये सिद्धांत पूछ सकता है कि सर्वमान्य सिद्धांत कौन सा है रसारोहण के लिए, तो वो कौन सा हो जाएगा आपका डिक्सन व जोली का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत आपके ससंजन तनाव सिद्धांत, ठीक है बच्चों। इस प्रकार से जो आपका यहाँ पे सिक्स नंबर जो चैप्टर है बच्चों वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में आपका करेंगे सेवन नंबर चैप्टर। धन्यवाद बच्चों।